हे हे कैसे है आप सभी तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं सैमसंग गैलक्सी जैसिक्स का कैमरा डीटेल सेटिंग्स जैसी के आप यहाँ पर देख सकते हैं यह है गैलक्सी जैसिक्स एंड कितना खूबसूरत मोबाइल डिवाइस है देखिए आप हम ज्यादा तर फिनिश भी बहुत ही ब्यूटिफुल है तो अगर आप देख रहे हैं कि सैमसंग गैलक्सी जैसिक्स लेना है या नहीं तो जरूर कंसिडर किजिए सिरियसली देखे कितना ब्यूटिफुल गॉर्जिस लुकिंग फोन है 13 मेगा पिक्सल का रेर कैमरा मिलता है एफ 1.9 अप फ्लैश भी है तो यह बहुत ही अड्वांटेज है कि आपको LED फ्लैश भी मिलता है एंड यह 1.9 अपरचर वाला कैमरा मिलता है तो बहुत ही बढ़िया इमेज़स आएंगे सेल्फी हो या फिर बैक कैमरा से तो आज के अभी के वीडियो में हम देखने वाले है कि क्या-क्य कैमरा सेटिंग्स आफर करता है और कैसे आप इसको बहुत ही अच्छी तरह से यूज़ करके अच्छे पिक्चर्स कैप्चर कर सकते है तो यह है सैमसंग गैलक्सी जैसिक्स का कैमरा यूजर इंटरफेस वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चनल प यह लो जस्त अगर आप कैमरा ऐकॉन पर टैप करेंगे तो आप आपविस्ली केम्रा उपन ही होगा अगर आप कमर्स पर है तो इसा नहीं पर है तो पहुंच नहीं रहा है तो प्र से चैमरा ओन हो जाएगा तो अभी जैसे कि आप यहां पर एक छोटा सा आईकॉन बाबल देख सकते है जहां चाहिए माँ मुग कर सकता हूं अगर आपका यहां तक पहुंच नहीं रहा है तो आप क्या कर सकते है यह वाईबल यही पर ले सकते है अगराप लेफ्ट से यूज नहीं करना पड़ेगा तो यह वाल आइकॉन जहां पर आप रखेंगे वहां पर मूँ होगा एंड ऐसे टैप करेंगे तो कैप्चर हो जाएगा तो यह कहां से आया देखिए हम पर सेटिंग साइकान है ना जस्टैप करना है आपको अगर आप नीचे जाएंगे तो फ्लोटिंग कैमरा बटन आप इसको एक बार एनेबल कर दीजिए तो यहां से वह कैमरा शेटर बटन अन हो जाएगा तो इसके देगा यानि कि आप कोई भी फ्रेम मिस नहीं करेंगे जो भी अबजेक्ट जो भी कैप्चर करना चाहा रहे है आप स्ट्रीट में हो कहीं भी हो अगर परसन का कुछ भी आप मिस नहीं करना चाहते फ्रेम तो जस्ट टैप एंड होल्ड बहुत जारे आपको इमेजस बिना क पहले ऐसा ही था लेकिन अभी उन्होंने चेंज करके कंटीने शाट मूड बना दिया है तो यहां से आप देख सकते फुल व्यू है जस्ट आप इसको एक बार टैप करेंगे तो फुल व्यू टर्न डॉन एटीन पॉइंट फाइज तो नाइन एस्पेक्ट रिशियो यानि जैसे कि आपको पता ही है जब भी आप कैमरा उपन करेंगे इसी मूड पर रहेंगे आप आटों पर यानि कि जस्ट पॉइंट एंड शूट अभी इसमें क्या कर सकते हैं देखें जस्ट अगर आप यहां पर फोकस चाहते हैं या फिर मान लिजिए इस लिव पर फोकस चाह जादा होगा कितना ब्राइट एंड लिट आया देखें ज्यादा नहीं करना है थोड़ा थोड़ा इंक्रीज या डिक्रीज करके आपके सीन के ओपर डिपेंड करता है कि आपको क्या करना है तो आप ऐसे करके बहुत यह अच्छा क्याप्चर कर सकते हैं तो यह था टैप फोकस और उसके बाद इससे एक्सपोजर वाल्यू आप चेंज करके देखें यहां पर आप जैसे कि देख सकते फिल्टर है तो इसको टैप करेंगे तो आप ब्यूटी फिल्टर लगा सकते हैं या फिर डिफॉल्ट जो भी आटम का कोजी क्लैसिक ऐसे अलग-अलग फीचर से जस्ट टैप करेंगे तो लाइव आपको दिखाए देगा कि कैसे पिक्चर आने वाला है तो ऐसे आप कैप्चर करके वह वाला फिल्टर अपलाई कर सकते हैं अगर डिफॉल्ट लाना है यहां पर रिमूव एफेक्ट करके हैं जस्ट टैप करें तो नॉर्मल हो जाएग तो आपको क्या करना है जस्ट चोटा साइकॉन है टैप किजिए इंस्टेंटली सैमसंग माल पर जाके इंटरनेट से आपको इसके रिलेटेड इनफॉर्मेशन देगा तो यह आप सैमसंग माल जरूर्र यूज़ कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया फीचर है सैमसंग से और न इस तो इतने अच्छे फीचर्स दिये है रेर कैमरों को भी दिये है और फ्रेंट कैमरों को भी है ऐसा आइकॉन तो आप बिल्कुल परसंस को जैसा ब्यूटिफाई चाहते हो वैसा आप कर सकते हैं यहां से टैप करना है और स्लाइडर को मूव करके देखिए कि आगर आप आपको फेस कुछ बदलना है फेस का कलर हो स्किन का कलर हो या फिर स्मूथनेस हो यहां से आप बिल्कुल स्लाइडर को चेंज करके कर सकते हैं तो यह है ब्यूटि मूड तो ब्यूटि मूड के हिसाब से ही उन्होंने दिया है यहां पर आर्टिफिशल इंटलिजन्स का टे बहुंद बल्ब वाला इकउन था ना वहीं एक्सपोजर वाल्यू यहां पर है तो टाप करके लीजे आप थोड़ा under expose करके यानि कि आपका clouds का हो blue sky का हो वो अच्छी तरह से detail में मिलता है और बहुत ही help होता है images को तो ऐसे आप exposure value को use करें the next one है यहाँ पर ISO इसको हमेशा आप आटो पर ही छोड़ दीजिए क्योंकि अगर आप इसको change करेंगे तो इसके related shutter speed यहाँ पर change क करने के लिए नहीं है तो इसलिए इसको आप आटो पर ही रखें तो next यहाँ पर देखिए metering है यह वाला matrix center weight and spot यह कैसे वर्क करता है देखें बहुत ही important feature है कोई भी camera में अगर ले रहे है आप तो metering mood ज़रूर यूज कीजिए मान लीजिए अगर फुल फ्रेम में आपको focused image चाहिए sharp image चाहिए तो क्या करना है आपको matrix metering पर capture करना है जस्ट ब्रीफ बता रहा हूं आपको detail में नहीं जाओंगा तो matrix mood तो next है center weight अगर center frame पर यहां पर आपका कोई भी person है या फिर object है उसको सिर्फ shark करना चाहते है तो center weight and the next one is spot जैसा की नाम है कोई भी flowers का या फिर सिर्फ single subject का person का capture कर रहे है तो spot metering रखके आप क्लिक किजिए देखे beautiful images आपको मिलेगा background blur करके तो separately background blur करने के लिए यहां पर samsung में कुछ भी नहीं है तो आप इस metering को spot रखके आप capture करके देखे बहुत ही अच्छा background blur वाला images आपको मिलेगा तो यह है metering method यहां से आप change कर सकते हैं अगर आप white balance पर change करना चा सकते हैं तो यह temperature Kelvin change होता है तो जितना कम number रहता है उतना cooler images मिलेगा जितना ज्यादा number रहता है उतना warmer images मिलेगा तो यह depend करता है कि क्या scene capture कर रहे हैं आप और वहीं पर आपको change करके देखना है तो इतना options है pro में next move करेंगे HDR तो जैसा की नाम है high dynamic range आपको पता ही होगा HDR कैस से यूज़ करें तो उसको यूज़ कर सकते हैं यहां से बैसिकली इवनली लिट images मिलेगा और उसके साथ आपको थूड़ा shadows and highlights में बूस्ट मिलके आपको अच्छा images मिलेगा तो लेकिन एक बात ध्यान रखना है कि बिल्कुल steady रखना है आपको को ताकि shaky images blur images ना आए नेक्स्ट है panorama जैसा की नाम है आप एक बार tap करके ऐसे just ऐसे move करते जाए वो frame लेके automatically stitch करके आपको images देखा 360 degree या फिर आप half में भी cut कर सकते हैं ऐसे देखिए कितना wide angle images लग रहा है ना तो ऐसा भी आप use कर सकते है panorama को next stickers तो selfie freaks के लिए and अगर आप ज्यादा ऐसे funky वाला emojis हो कुछ भी हो यूज करते है stickers तो यहां पर है automatically face को detect करेगा देखते हैं minion को recognize करता है क्या कोई sticker कि अरे minion को recognize ही नहीं किया कि काम आन चलिए तो यह वाला इतना stickers है बहुत सारे stickers है आप अगर download करना चाहते तो plus है plus को tap करेंगे तो internet से वह और भी stickers देगा आपको यहां से आप यूज कर सकते हैं स्टैंप से अलग-अलग best friend देखिए यहां पर best friend का stamp है इसको move कर सकते है size बढ़ा सकते है rotate कर सकते हैं बहुत सारे features Samsung ने दिया है तो ऐसे आप करके capture कर सकते image को और बहुत बढ़िया लगेगा तो इसको minus है tap करेंगे तो बिल्कुल चला जाएगा ऐसे आप delete भी कर सकते है तो next है night mode तो night mode जैसे की नाम है बिल्कुल low light conditions में आप लेंगे तो बहुत ही अच्छा images मिलेगा लेकिन एक बात द्यान में रखना है कि बिल्कुल shake नहीं करना है आपको camera जस्ट ऐसे study रखके आप capture करें और just one to two seconds hold कीजिए ताकि वह process हो सके तो उसके बाद ही आप images को देखना बहुत ही खूबसूरत images आएंगे night में तो ऐसे आप night mode को ज़रूर use कर सकते है तो इस सारे settings देखने के बाद यह एक setting है यहां पर चोटा सा icon है settings का चोटा सा icon just tap करें यहां से आपको picture size change करने को मिलेगा 18.5 is to 9 16 is to 9 images capture कर सकते हैं मान लिजी अगर आप monitor screen पर या फिर अपने laptop पर ज्यादा images देख करते हैं अपने mobile से तो आप 16 is to 9 में capture कीजेगा बहुत ही अच्छा and perfect aspect ratio वाला images आपको मिलेंगे and otherwise you have one is to one इंस्टाग्राम सोशल मीडिया पर बिना crop किया आप शेयर करना चाहते हैं क्लिक करके कोई भी फ्रेम को loss नहीं होना है तो one is to one में capture करेंगे तो देखे instantly square images ही मिलेगा तो कोई भी फ्रेम में loss नहीं रहेगा तो ऐसे आप aspect ratio को चेंज करके capture कीजिए ना कि हमेशा इसी को रखना है ऐसा कुछ नहीं depending on capture कर रहे हैं वैसे आप change कर सकते हैं तो starting यहां पर 13 MP है तो यहीं पर आपको full-size images मिलेगा and video size full HD 4K नहीं slow motion नहीं कुछ भी नहीं Samsung में and full HD है या फिर 18.5-9 में full view में capture कर सकते हैं तो ऐसे options है टाइमर लगा सकते हैं आप तो similar feature apply होता है front camera को भी यहां पर आपको सिर्फ white selfie मिलता है selfie मिलता है beauty slider है बस इतने features use कर सकते हैं लेकिन बहुत ही बढ़िया images आता है आप इसको मैं test कर करके देखा हूं तो आप trust कर सकते है front camera हो या फिर रेर camera तो यहां से भी picture size front camera का 8 megapixel है वो change कर सकते है and even for video size and उसके बाद देखें यहां पर shooting methods है तो आप tap करके selfie ले सकते है और यहां पर palm को दिखा के भी आप selfie को capture कर सकते है और यहां से grid lines on होता है 3 x 3 अगर आप मेरे दूसरे videos नहीं देखें तो जरूर देखें बहुत ही अच्छी तरह से explain क्या हूं कि grid lines कैसे उस करें किसके लिए use होता है बाकि सब और वहां से आप देख सकते हैं यह है location tag GPS on करके location tag लगा सकते हैं and review pictures click करने के बाद अगर फोटो देखना है आपको instantly तो review pictures इसको enable कीजिएगा and floating camera button जैसे कि मैंने पहले वीडियो पर दिखाया and यहां पर volume की है तो volume की किसके लिए use करना चाहते है वह वाला आप यहां से set कर सकते है take pictures record video system volume वैसे customize करके आप जिसको यूज़ ज्यादा करते है volume button वह वाला आप रखिए and last में reset settings reset settings है नहीं बिल्कुल जो default था नया mobile कैसा था camera settings वैसा automatically change हो जाएगा तो इतने सारे features and settings है दोस्तों Samsung Galaxy J6 में अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो like पर ठोकिएगा subscribe करके बने रहिए support कीजिए हमारे चनल को मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए take care अपना bye bye